कैसे सूखे और फीले मटर देखते देखते हरे हो जाए तस्वीरें आपको चौका देंगी तस्वीरें गवा है परवल जिसे की लोग बड़े शौक से खाते हैं परवल की हकीकत जो आज आप हम आपको दिखाने वाले हैं वो आपको ये सोचने पर मजबूर कर देगी कि अपने घर आप परवल लाएं कि ना लाएं और तर्बूज का एक ऐसा सच जो शायद आपको तर्बूज से नफरत कर दे और सब्जियों के बाद हम आपको दिखाते हैं फलों की हकीकत सबसे पहले हम आपको दिखाएंगे तर्बूज की लाली का राज सड़कों के किनारे या मंडी में बिकने वाला हर तर्बूज आखिर लाल ही क्यों दिखता है कभी आपने सवाल के बारे में गौर किया है सोचा है उसकी मिठास चीनी की तरह ही क्यों होती है और आप भी इस हकीकत को अपनी आखों से देखे लाल तर्बूज को उसकी मिठास का जो काला सच आप देख सकते हैं तर्बूज में चीनी के घोल का इंजेक्शन लगाया जाता है उसमें रंग मिला जाता आर्टिफिशल कलर ये तर्बूज की मिठास बढ़ाने के साथ साथ उसे लाल बना दे यह आर्टिफिशल कलर एरो त्री सिन भी होता है इससे इंजेक्शन के जरीए तर्बूज में इंजेक्ट कर दिया जाता है और फिर तर्बूज एकदम लाल दिखाई देने लोगा है यह कलर यह कैमिकल सेहत के लिए इतना खतरनाक है कि डॉक्टर्स बताते हैं इससे कैंसर होने का खतरा है और अब जूस की हकीकत भी आप जान लीजिए जो सुनकर आप फिर से यह सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि जूस क्या पीकर वाकर ही आपकी सेहत बनेगी फल का जूस जो है दिक सिर्फ दिखावे के लिए होता है छुपे कैमरे में अनार के जूस की हकीकत सामने आ गई अनार का जूस लाल दिखे इसके लिए इसमें रंग मिलाया जाता है और यह इंडिया टीवी के कैमरे ने कैद किया जूस पीने वालों की नजर बचाकर अनार में सिंथेटिक कलर डाला जाता है और एक बार फिर आपको याद दिला दें जिस कलर से कपड़े और कागज लाल किया जाते हैं उसी रंग का इस्तेमाल आपको लाल अनार का जूस देने में किया जाता है शुपए हुए कैमरे ने जो सच कैद किया आप देख सकते हैं सामने से आपको दिखाई नहीं देगा आपको लाल जूस आता दिखाई देगा लेकिन उसके पीछे का सच देखकर आप हैरत में पर जाएं और अब बात करते हैं मौसमी के जूस की जो अमूमन डॉक्टर्स कहते हैं कि बिमार होने पर दिया जाता है लेकिन उसकी हकीकत और भी चोकाने वाली है इंडिया टीवी के रिपोर्टर्स ने जो देखा उसे देखकर आप भी हैरत में पर जाएंगे जिन फलों से जूस निकाला जाता है उसमें पहले ही सैक्रीन और चीनी का घोल भर दिया जाता है मौसमीों को रसबरा बनाया जाता है इंजेक्शन के जरिए सैक्रीन की घोलिया आप देख सकते हैं डाली जा रही हैं पानी में मौसमी को छेद करके इसमें भिगो के रख दिया जाता है जिससे मौसमी भरी-भरी लगती है और मीठी लगती है और जो कमी पेशी रह जाती है उसे बड़े-बड़े इंजेक्शन के जरिये मौसमी में सेक्रीन से भरा रस भर दिया जाता है और इन मौसमियों से खूब मीठा जूस निकलता है आप जूस समझ के पीते हैं लेकिन वो होता है चीनी मिला पानी फलो की और सब्जियों की हकीकत आपने देखी मेडिकल एक्सपर्ट का कहना है कि सब्जियों को जिस रंग में रंगा जाता है जिन केमिकल्स को अनार तर्बूज में भरा जाता है वो सिहत के लिए बेहत खतरनाक है कि जिस भी किसी नचिरल चीज में कोई भी कैमिकल्स डाला जाता है वो सभाविक है कि वो सेहत के लिए अच्छा नहीं है कि कोई भी कैमिकल हो इन मेंसे बहुत सी तरह की चीज़ें को देखा गया है कि ये श्री में लॉंग टर्म में कॉलेक्ट होकर टॉक्सिसिटी कर सकते हैं और श्री के बन-बन अंगों को डैमेज कर सकते हैं और इनको लोग रेट कार्सिनोजन भी कहा जाता है कि जिसे ये प्री-डिस्पोस करते हैं कि किसी कैंसरस के चीज़ों के होने के लिए भलो और सबजियों के हकीकत आपने देखी हमें आ रहा मकसद आपको डराना नहीं अलर्ट करना है क्योंकि अलर्ट रहकर आप ऐसी खतनाख सबजियों से बच सकते हैं हमेशा नैचरल दिखने वाली फ्रेश सबजियां खरीदें कभी चमकने वाली या बहुत ज्यादा हरी दिखने वाली सबजियां ना खरीदें और अगर खरीदे भी तो उनको एक बरी पोटेसियम परमेगनेट के पानी में जरूर डिबोके रखी अगर उसमें रंग लगा हो तो निकल जाएगा और जो बाकी चीजें हैं वो भी थोड़ी हट जाएंगे हम यह नहीं कहेंगे कि आप पूरी तरह से इस खत्रे से बच सकते हैं लेकिन खत्रा आप 60% कम कर सकते हैं हरी दिखने वाली सबजी अमुमन हम लोग खरीदना चाहते हैं तर्बूद भी हम वही खरीदना चाहते हैं जो लाल होता है लेकिन जो हकीकत हमने आज आपको दिखाई है उसके बाद हमारा कहना सिर्फ इतना है कि आप एक अलर्ट नागरिक रहेंगे तो आप पहचान करना यह हकीकत देखने के बाद आप सही और गलत में पहचान करना सीख जाएंगे और काफी हद तक इस खत्रे से बच सकेंगे क्योंकि गोलमाल करने वाले मुनाफ़े के लिए बहुत कुछ करते हैं और इस दौर में कंज्यूमर को अलर्ट रहना ही बचा सकता है झाल